विनाश करने वाली मशीन अर्थात डिमोलिशन मशीन की तोड़ मोड़ करने वाली भारी भरकम गेंद जब ऊपर की ओर उठी होती है, तब उसमें ऊर्जा संग्रहित होती है। इसी संग्रहित ऊर्जा को स्थितिज ऊर्जा कहा जाता है। इसी प्रकार धनुष पर ताने गए तीर में उसकी स्थिति के कारण ऊर्जा संग्रहित होती है। अगर हम उसकी हमेशा की स्थिति की बात करें, अर्थात जब उसे ताना नहीं जाता है, तब उस तीर में किसी भी प्रकार की ऊर्जा नहीं होती है। और जब तीर की हमेशा की संतुलन वाली स्थिति में बदलाव आता है, तब तीर अपनी नई स्थिति के कारण ऊर्जा को संग्रहित कर पाता है। ये संग्रहित ऊर्जा जो स्थिति के कारण निर्माण होती है, इसे ही स्थितिज ऊर्जा कहा जाता है। इस खिलौने वाली गाड़ी को पीछे खींचने से गतिज ऊर्जा परिवर्तित हो जाती है। धनात्मक कार्य इसे बढ़ाता है और ऋणात्मक कार्य इसे घटाता है। आइए अब हम व्यक्तिगत बल के कारण किस प्रकार के कार्य होते हैं, इनके बारे में अध्ययन करेंगे। मान लीजिए कि पानी से भरी हुई बोतल को हम धीरे धीरे हिला रहे हैं। इस समय गतिज ऊर्जा में जो परिवर्तन हो रहा है वह नगण्य है। यहाँ पर गतिज ऊर्जा में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं हो रहा है। इसीलिए संपूर्ण बल के फलस्वरूप जो कार्य हुआ है वो लगभग शून्य है। मेरा हाथ बोतल को ऊपर की ओर खींच रहा है और गुरुत्वाकर्षण उसे नीचे की ओर। जब मेरा हाथ बोतल को ऊपर की ओर धकेलता है तब वो बोतल हिलती है। ये धनात्मक कार्य हुआ। लेकिन जब गुरुत्वाकर्षण उसे नीचे की ओर खींचता है तब वह नहीं हिलती है। ये ऋणात्मक कार्य हुआ। जब हम इन दोनों को जोड़ते हैं तब इसका उत्तर शून्य आता है। अतः अब ये सवाल उठता है कि वह कार्य जो मैंने गुरुत्वाकर्षण के विरोध में किया था, आखिर वो गया कहाँ? हम इस कार्य को पुनः प्राप्त कर सकते हैं अगर हम कम पानी से भरी एक और बोतल उसके साथ जोड़ दें। इससे हम संग्रहित ऊर्जा या स्थितिज ऊर्जा की कल्पना कर सकते हैं। इस बढ़ाए हुए द्रव्यमान में वह स्थितिज ऊर्जा है जो हमारे लिए कार्य करेगी। हमने कार्य को द्रव्यमान और पृथ्वी के बीच में गुरुत्वाकर्षण के विरुद्ध संग्रहित किया। अब सोचिए कि हमने गुरुत्वाकर्षण के विरोध में कितनी मात्रा में कार्य को संग्रहित किया होगा। जब हम बोतल को धीरे धीरे हिलाते हैं तब त्वरण बहुत ही नगण्य होता है। इसी कारण हमने वस्तु पर जितने बल का इस्तेमाल किया वो उस वस्तु के वजन के समान था। कुछ दूरी के बाद जैसे जैसे हम कार्य करते हैं वैसे वैसे कार्य बल गुणा कॉस थीटा के बराबर हो जाता है। पर इस त्रिकोण से हमें ज्ञात होता है कि S cos theta h तक की ऊंचाई में परिवर्तन मात्र है।
अतः हमारा कार्य दूरी के अर्थ में डेल्टा के समान होता है। ऊपर जाते समय हम जी डेल्टा एच इतना कार्य करते हैं, जो अर्थात द्रव्यमान और पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के विरुद्ध दिशा में होता है। यह जो कार्य हमने गुरुत्वाकर्षण के विरुद्ध जाकर किया है, इसे ही हम स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तन कहते हैं। अब हम एक अत्यंत महत्वपूर्ण समीकरण लिख सकेंगे। गुरुत्वाकर्षण की स्थितिज ऊर्जा mgh के बराबर होती है। गुरुत्वाकर्षण की स्थितिज ऊर्जा वह ऊर्जा होती है जो वस्तु में ऊर्ध्व स्थिति के कारण या ऊंचाई के कारण संग्रहित होती है। यह ऊर्जा वस्तु पर जो धरती का गुरुत्वाकर्षण होता है, उसके फलस्वरूप संग्रहित होती है। विनाश करने वाली मशीन पर लगे विशालकाय विनाशक गेंद की गुरुत्वाकर्षण स्थितिज ऊर्जा दो तत्वों पर निर्भर होती है, उस गेंद का द्रव्यमान और वह गेंद कितनी ऊंचाई पर उठाई जाती है। गुरुत्वाकर्षण की स्थितिज ऊर्जा और उस वस्तु के द्रव्यमान में सीधा संबंध होता है। अधिक वजनदार वस्तु में गुरुत्वाकर्षण स्थितिज ऊर्जा अधिक होती है। साथ ही गुरुत्वाकर्षण की स्थितिज ऊर्जा का और वस्तु कितनी ऊंचाई पर है इस बात का भी सीधा संबंध होता है। वह वस्तु जितनी अधिक ऊंचाई पर होती है उसमें उतनी अधिक गुरुत्वाकर्षण की स्थितिज ऊर्जा होती है। किसी भी वस्तु की गुरुत्वाकर्षण की स्थितिज ऊर्जा तय करते समय उस वस्तु की ऊंचाई शून्य मानकर चलना होगा। साधारणतः जमीन को ही शून्य ऊंचाई की स्थिति माना जाता है। यह ज्यादातर लोगों द्वारा मानी गई स्थिति है। इसमें एक और बात है जो हमें याद रखनी होगी। विज्ञान के हमारे अधिकतर प्रयोग टेबल पर किए जाते हैं, इसीलिए अनेकों बार टेबल टॉप को ही शून्य स्थिति माना जाता है। अर्थात ये भी माना गया है, अगर टेबल टॉप को हमने शून्य स्थिति माना तो उस वस्तु की स्थितिज ऊर्जा टेबल टॉप की ऊंचाई के संदर्भ में मानी जाएगी। उदाहरण के लिए पेंडुलम की गेंद जो आगे पीछे जा रही है और ये लोलक टेबल टॉप पर रखा हुआ है, इस पेंडुलम की स्थितिज ऊर्जा टेबल टॉप से उसकी ऊंचाई के आधार पर भी नापी जा सकती है। अगर हमने लोलक के गेंद का वजन, टेबल टॉप से उस गेंद की ऊंचाई, इनकी गणना कर हम लोलक के गेंद की स्थितिज ऊर्जा नाप सकते हैं। चूँकि गुरुत्वाकर्षण की स्थितिज ऊर्जा शून्य स्थिति से उस वस्तु की ऊंचाई के साथ सानुपाती होती है, इसीलिए अगर हमने ऊंचाई को दुगना किया तो गुरुत्वाकर्षण की स्थितिज ऊर्जा भी दुगनी हो जाएगी। अगर ऊंचाई तिगुनी हो तो गुरुत्वाकर्षण की स्थितिज ऊर्जा भी तिगुनी हो जाएगी। स्थितिज ऊर्जा का और एक प्रकार है इलास्टिक अर्थात लचीली स्थितिज ऊर्जा। यह स्थितिज ऊर्जा लचीली वस्तुओं में संग्रहित होती है जो उनके खींचने से या फिर सिकुड़ने से निर्माण होती है।
रबर बैंड, स्प्रिंग, धनुष्य की प्रत्यंचा पर लगाया बाण, इन सब में इलास्टिक स्थितिज ऊर्जा होती है। इन वस्तुओं में जो स्थितिज ऊर्जा संग्रहित होती है वह उस वस्तु को कितनी मात्रा में खींचा जाता है इस बात पर निर्भर होती है। अधिक खींचाव अधिक मात्रा में संग्रहित ऊर्जा। यदि हम स्प्रिंग को नहीं खींचेंगे या उसे सिकुड़ेंगे नहीं, तब उसमें इलास्टिक की स्थितिज ऊर्जा संग्रहित ही नहीं हो पाएगी। इस स्थिति में हम कह सकते हैं कि स्प्रिंग साम्यावस्था में है। सामान्यतः जब हम स्प्रिंग पर किसी भी प्रकार के बल का प्रयोग नहीं करते हैं, तब वह जिस स्थिति में रहती है उसे ही साम्यावस्था या संतुलन की स्थिति कहा जाता है। स्थितिज ऊर्जा की संकल्पना के आधार अगर हमें ये बात कहनी हो तो हम कहेंगे कि ये स्थिति शून्य स्थितिज ऊर्जा की स्थिति है। एक विशेष समीकरण होता है जो इलास्टिक स्थितिज ऊर्जा की मात्रा, खिंचाव या सिकुड़न की मात्रा और स्प्रिंग की स्थिर स्थिति से संबंधित होता है। सारांश के रूप में हम कह सकते हैं कि स्थितिज ऊर्जा उस ऊर्जा को कहते हैं जो किसी भी वस्तु में शून्य स्थिति के संदर्भ में उसकी स्थिति के कारण आती है। किसी भी वस्तु में गुरुत्वाकर्षण की स्थितिज ऊर्जा शून्य ऊंचाई की स्थिति के संदर्भ में उस वस्तु की ऊंचाई के अनुसार होती है और किसी भी वस्तु में इलास्टिक की स्थितिज ऊर्जा उस वस्तु की संतुलित अवस्था की अपेक्षा लचीलेपन की स्थिति पर निर्भर होती है।